आज के टाइम बहुत सारे लोग अपना सेटअप बना रहे हैं। पूरे सेटअप में मॉनिटर प्लेसमेंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है एक अच्छा monitor arm stand परचेज करना। लेकिन क्यों? क्योंकि कई बार जब मॉनिटर लेते हैं उसके साथ जो स्टैंड आता है उसमें हाइट एडजस्टमेंट और बिल्ड क्वालिटी से रिलेटेड बहुत सारे कंसर्न होते हैं। इसीलिए मैंने कंपेयर करा है 45 से ज्यादा आर्म स्टैंड, हाँ 45, और रिकमेंड कितने करे हैं चार। सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में। फिर भी कोई डाउट हो हमेशा की तरह कमेंट जरूर करना और हमेशा की तरह रिप्लाई मैं जरूर करूंगा। अब बात ध्यान से सुनो, बजट में सिंगल monitor stand चाहिए। अमेज़न बेसिक्स का monitor stand one of the best choice है। मैक्सिमम 27 इंचेस का स्क्रीन ये होल्ड कर सकता है, वैसा कंपेटेबल है, मल्टीपल एडजस्टमेंट आप कर सकते हो, 360 डिग्री मतलब पूरा घुमा सकते हो। टिल्ट भी minus fifteen degree to plus eighty five degree ये हो जाता है। One of the best build quality है, चौदह हजार से ज्यादा लोगों ने रेट करा है, अंडर 2000 करंटली अवेलेबल है और किसी भी टेबल में आराम से लगा सकते हो।
अरे बाबा!
Ditto same to same टक्सर का सिंपल भी आता है 27 इंचेस डिस्प्ले सपोर्ट के साथ, उसको भी कंसीडर करना। और अगर टेबल पे आपको रखना है तो जिन ऑफिस का ये वाला स्टैंड माउंट कंसीडर कर सकते हो, और अगर आपको दीवार में लगाना है तो जिन ऑफिस का ये वाला मॉडल कंसीडर करना, मैक्सिमम बत्तीस इंचेस के मॉनिटर को सपोर्ट करता है। और बेस्ट स्टैंडिंग डेस्क चाहिए तो ये वाली वीडियो जरूर देखना, हाइट एडजस्टेबल वाली डेस्क है, आपको जरूर पसंद आएंगी। दूसरी कैटेगरी dual monitor stand की है, इसमें भी बेस्ट चॉइस अमेज़न बेसिक्स का dual monitor stand है। दो मॉनिटर आपको लग जाते हैं, मल्टीपल एडजस्टमेंट पॉसिबल है, मैक्सिमम 30 इंचेस तक का मॉनिटर आप लगा सकते हो, 360 डिग्री रोटेशन है, माइनस पंद्रह डिग्री से 85 डिग्री तक टिल्ट कर सकते हो। तो अपनी डेस्क में फुली कस्टमाइजेबल है। एक साल की वारंटी, 4.4 स्टार रेटिंग से 7000 से ज्यादा रेटिंग्स है। 2600 के बजट में इसको भी कंसीडर करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। Ditto same to same टक्सर हैवी ड्यूटी भी आता है 2200 के बजट में। प्राइस का डिफरेंस है, बाकी सब कुछ सेम है। एक्स्ट्रा ऑल्टरनेट इसलिए बता देता हूँ, अगर एक एक्सपेंसिव हो तो दूसरा परचेज कर लो। तीसरी कैटेगरी है लैपटॉप प्लस मॉनिटर की। बेस्ट चॉइस है रिफिल का ये वाला स्टैंड, जिसमें 27 इंचेस का मॉनिटर भी लग सकता है और 17 इंचेस का लैपटॉप भी रख सकते हो। बट मेक श्योर लैपटॉप का वेट 5 केजी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। फुली एडजस्टेबल स्टैंड है, 360 डिग्री रोटेशन भी है, टिल्ट भी आप कर सकते हो plus 90 degree to minus 90 degree, मतलब पूरा घुमा सकते हो। 4.4 स्टार रेटिंग है, चार से ज्यादा रेटिंग्स है, 3500 में करंटली अवेलेबल है और one of the best buy है। Ditto same to same जिन ऑफिस का भी डुअल मॉनिटर आता है 3600 के बजट में। सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में, जो भी बेस्ट वैल्यू पे मिले उसको कंसीडर कर लेना। अगर आपको तीन से चार मॉनिटर लगाने हैं देन आप जिन ऑफिस का फोर monitor stand कंसीडर करना। इसमें चार मॉनिटर लग सकते हैं, वो भी 32 इंचेस के, तो आपके पास स्पेस काफी ज्यादा है। किसी टाइप का गेमिंग ट्रेडिंग सेटअप बनाते हो बहुत अच्छा है। 180 डिग्री स्क्रीन रोटेशन है और 45 डिग्री का टिल्ट एडजस्टमेंट है। चार मॉनिटर के बावजूद भी आपको बहुत ज्यादा कस्टमाइजेबल ऑप्शन मिल जाते हैं। साथ में आपको बेस स्टैंड भी इसमें देखने को मिलता है, तो अगर आप टेबल में लगाना नहीं चाहते तो टेबल पे रख भी सकते हैं। 4.4 स्टार रेटिंग है, चार से ज्यादा रेटिंग्स है, छप्पन सौ के बजट में ये बहुत अच्छी डील है। इसी रेंज में तीन मॉनिटर लगाने हैं बट साइड बाय साइड लगाने हैं। जिन ऑफिस का ट्रिपल मॉनिटर सेटअप कंसीडर कर लो अट्ठावन सौ के बजट में। सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में। अभी भी कोई डाउट है प्लीज कमेंट।